और आपके विरोधी कहते हैं ये सरकार तो सब कुछ बेच देगी।
देखिए, मुझे तो आश्चर्य है कि लोगों की बोली कैसे बदल जाती है। जिस पार्टी के सदस्य ये कहते हैं उनके राज में 10 साल करीब 25 पब्लिक सेक्टर कंपनीज का विनिवेश हुआ है, निन्यानवे हजार करोड़ का जिन्होंने विनिवेश किया है वो आपके मंच पे आके कहते हैं कि दूसरी सरकार सब कुछ बेच रही है। और दूसरा प्रश्न मैं पूछना चाहता हूं, ये पैसा आप लोगों का है, ये पैसा देश का है, क्या ये 2 लाख करोड़ रुपए, 60,000 करोड़ वर्तमान का डेट, 32,000 करोड़ इक्विटी का इन्फ्यूजन, 50,000 करोड़ पूर्व में डेट का इन्फ्यूजन, बा-, 52,000 करोड़ गवर्नमेंट की गारंटी, 2 लाख करोड़ रुपए, क्या ये देश की जनता का पैसे का सदुपयोग था? क्या नहीं ये पैसा अधोसंरचना में, सामाजिक विकास में, गरीबी उत्थान में हम इस देश को व्यय करना चाहिए या ए-, एक एयरलाइन चलाने के लिए व्यय करना चाहिए? मैं मानता हूं कि सरकार का बहुत साहसी निर्णय रहा और देश हित में है और जनता के हित में है। जो विपक्ष को करना है वो विपक्ष करती रहे। हम देश हित का काम कर रहे हैं, विकास का काम कर रहे हैं, प्रगति का काम कर रहे हैं और साफ दिल से हम लोग काम कर रहे हैं।
एयर इंडिया को बेहतर मैनेज किया जा सकता था, आज ये परिस्थिति न आती।
जो निर्णय लिए गए पूर्व में, उसी के आधार पर आज ये स्थिति उत्पन्न हो पाई है। जिस एयर इंडिया व्याख्यात थी 1950 में, 1955 में, 1960 में, विश्व की टॉप 3 टू 5 एयरलाइंस में होती थी, आज ये दुर्गति क्यों है? अब अतीत में मैं नहीं जाना चाहता, मैं सदैव कहता हूं कि एक सकारात्मक दृष्टिकोण हमें रखना चाहिए, भविष्य का हमें देखना चाहिए और मैं मानता हूं कि एक रोबस्ट सिविल एविएशन सेक्टर, नागर विमानन क्षेत्र हम लोग देश में भविष्य में बना पाएंगे।
ये, आ, सरकार की ही एक आकांक्षा रही है कि जो हवाई चप्पल में है वो हवाई सफ़र कर पाए। आ, आपने भी ये कहा कि अगर जितनी ज़्यादा विकल्प होंगे उतनी ज़्यादा कंपेटिटिव, अ, प्राइसिंग होकर लोगों तक बेहतर एक, अ, प्राइस पहुंच सकता है। पर हम हमेशा देखते हैं कि एक तो सर्ज की दिक्कत कि उस समय अचानक कॉस्ट इतना बढ़ जाता है कि लोग हवाई यात्रा करें तो कैसे करें। क्या मौजूदा परिस्थिति उस ओर बढ़ रही है या फिर अभी हम बहुत दूर हैं उस समय से जब एक हवाई चप्पल वाला यात्रा करेगा हवाई?
देखिए, मैं, अ, बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न आपने उठाया और आपके द्वारा मैं दर्शकों को भी जो आंकड़े हैं आपके समक्ष रखना चाहता हूं।
तीस चालीस साल पहले, बीस साल पहले, दस साल पहले नागर विमानन क्षेत्र को देखा जाता था चुनिंदा लोगों के लिए, उन्हीं तक सीमित होता था। प्रधानमंत्री जी ने कदम लिया कि नागर विमानन क्षेत्र का प्रजातंत्रीकरण, लोकतांत्रिकरण करने का जो कदम उन्होंने उठाया, उड़ान योजना के तहत उड़े देश का आम नागरिक, जहां वायबिलिटी गैप फंडिंग सरकार की योजना के द्वारा दी जाती है, एयरलाइंस को कनेक्ट करने के लिए अल्पसेवित या असेवित हवाई अड्डों तक। और इस योजना के तहत पिछले पांच सालों में ऐसे हवाई अड्डे जुड़े हैं जिनके शायद ये अतिशयोक्ति नहीं होगी अगर मैं आपसे कहूं कि आपने नाम भी ना सुना हो। उदाहरण के तौर पर झरसुगुड़ा उड़ीसा में, दरभंगा, किशनगढ़, कलकत्ता के हवाई अड्डे, जहां द्वितीय विश्व युद्ध के बाद हवाई पट्टी क्या पूरा हवाई अड्डा देश के नागर विमानन क्षेत्र के मानचित्र से उड़ा गया था। आज ये स्थिति हो गई है झरसुगुड़ा में, दरभंगा में कि तीन से चार लाख यात्री प्रति वर्ष उन एयरपोर्ट से हवाई सफर कर रहे हैं। भारत का नागर विमानन क्षेत्र की प्रगति और विकास अब ये छह आठ मेट्रो से नहीं आने वाली, रीजनल कनेक्टिविटी से आने वाली है, हब एंड स्पोक मॉडल से आने वाली है। ये छोटे-छोटे शहरों को हमें नागर विमानन क्षेत्र के साथ जोड़ना होगा। और एक और आंकड़ा आपके सामने मैं रखना चाहता हूं। वर्तमान में करीब साढ़े चौदह करोड़ लोग हवाई सेवा से यात्रा करते हैं, साढ़े अठारह करोड़ लोग रेल सेवा से यात्रा करते हैं। और रेल सेवा की मैं बात कर रहा हूं केवल second AC, apples to apples comparison हमें करना पड़ता है, सेकंड एसी या फर्स्ट एसी। लेकिन नागर विमानन क्षेत्र में हमारी वृद्धि का दर साढ़े दस प्रतिशत प्रति वर्ष है, रेलवे का वृद्धि का दर केवल पांच प्रतिशत हर वर्ष है। तो वो समय भी दूर नहीं जहां श्वेता पांच साल के अंदर, छह साल के अंदर नागर विमानन क्षेत्र ज्यादा लोगों को हवाई सेवा से यात्रा कराएंगे रेलवे सेकंड एसी और फर्स्ट एसी से ज्यादा। दूसरी बात, जो रेल की यात्रा है आठ घंटे से ज्यादा, अगर उसकी सेकंड एसी की टिकट की आप दर को लोगे, आप फर्स्ट एसी का भी नहीं, और उसे आप हवाई सेवा से कंपेयर करोगे तो हवाई सेवा की टिकट का दर उस सेकंड एसी रेल टिकट के दर से दस से पंद्रह प्रतिशत ज्यादा सस्ता है। तो वास्तविकता में हवाई सेवा का लोकतांत्रिकरण आज संभव हो पाया है।
आपका मूल प्रश्न जो सर्ज प्राइसिंग है, ये हमें समझना होगा कि नागर विमानन क्षेत्र में डायनामिक प्राइसिंग होता है। कई टिकट लोग तीन महीने पहले खरीदते हैं, कई टिकट लोग दो महीने पहले खरीदते हैं और कई टिकट लोग अगले दिन का आज ही खरीदते हैं। तो जब सीट्स फिलअप हो जाती हैं तो प्राइस भी बढ़ जाता है, क्योंकि हर सेक्टर एक डायनामिक प्राइसिंग के आधार, डिमांड सप्लाई के आधार पर चलता है। तो हम, हमारा दायित्व तो होना चाहिए कि कंपेयर करें लॉन्ग टर्म टिकट बुकिंग, ये ना करें कि हम शॉर्ट टर्म पिछले दिन का टिकट बुकिंग का प्राइस का हम लोग कंपेयर करें। ये भी सही है कि पिछले डेढ़ साल से आप और हम अपने घर में कैद रहे हैं कोविड की वजह से, तो उत्सुकता भी बढ़ी है बाहर निकलने की, और ये एक बड़ा अच्छा संकेत है, पर्यटन के लिए भी अच्छा संकेत है, नागर विमानन क्षेत्र के लिए भी अच्छा संकेत है, लेकिन उससे डिमांड भी बहुत बढ़ गई है। तो हमारा सेक्टर जैसे हर सेक्टर है डिमांड सप्लाई के इक्वेशन पे चलता है, और वर्तमान में आप बिल्कुल सही कह रही हैं कि demand is far outstripping supply, पर वो संयम भी आने वाले समय में हो पाएगा, इसका मुझे विश्वास है।